नमस्कार आप देख रहे हैं नियूज नीशन मैं हूँ आपके साथ नेना यादो और खबरों में सबसे पहले बात करेंगे बड़ी खबर की आईटी मंत्राले ने ट्वीटर को नोटेस बेजा है दरसल नई गाइडलाइन्स को लेकर ये फाइनल नोटेस ट्वीटर को भेजा गया है ये तीसरा नोटेस हैं आपको बताते चले क्योंकि इसके पहले ट्वीटर को दो बार नोटेस आई की मंत्राले दे चुका है और ये तीसरा और फाइनल नोटेस बताया जा रहा है शिकायत के लिए अधिकारी की नियुक्ती पर जवाब मांगा है नोडल ओफिसर के भी नियमों के मताबिक अभी तक कोई नियुक्ती नहीं की गए आपको ये भी बता दे कि आज ही ट्मीटर ने एक बड़ा एक्शन लेते हुए आरेसेस के कई नेताओं के वेरिफिकेशन हटा दिये हैं कई नेताओं के नाम के आगे से ब्ल्यूटिक हटा दिया है और विवाद और भी ज्यादा बढ़ गया इसके बाद में ये नोटिस बेजा गया अलाकि ये नोटिस गाइडलाइन्स नहीं मानने के चलते बेजा गया तिशे कई दिनों से केंद्रिस सरकर और ट्वीटर के बीच में ये टकराव लगातार देखा जा रहा है और ये टकराव अब और भी ज्यादा बढ़ गया क्योंकि थीसी बाद नोटिस बेजा है अब आईटी मंतुराले की तरफ से जो नोटिस बेजा गया उसमें ये सपश्ब पूछा गया है कि अधिकारी की न्योकती आखिर कब तक की जाएगी दरसल ये वो अधिकारी है जो शिकायत के लिए नियोकती की जानी है शिकायत के लिए अधिकारी की नियुक्ति पर जवाब इस नोटिस में मांगा है इसके अलावा नोडल ओफिसर की भी नियमों के मताबिक नियुक्ति नहीं की गई है इसको लेकर भी नोटिस बेजा गया विकास चंद्रा मेरे सेयुकी समय मेरे साथ में जुड़ रहे है विकास एक तरफ जो तमाम नेता हैं आरेसिस के उनके नामों को के आगे से ब्ल्यूटिक हटा देना यानि क्योंने आनवेरिफाइड करना दूसरी तरफ आईटी की भी एक तरफ से सकती आपर नजर आ रहे है तकराव दोनों तरफ से बढ़े रहे है तरह पर तकराव आप दोनों तरफ से दिखाई दे रहा है इस तरीके से पिछले काफी दिनों से केंडर सरकार जो सोसल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म से खास वर पे टुटर हो गया, वाटसप हो गया, फेस्बूक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया उस पर एक नकेल कसने की जो कोशिस कर रही है उसी से इसको जोड़ कर देखा जा रहा है और यहां तक की RSS के सरसंग चाला, जो सरवच हैं, उनके एकाउंट को भी अन्वेरिफाइट कर दिया गया है और देखे कि अब जो किंद्रीय मंत्री रविशंकर परसाद है, इलेक्रोनिक अनिफर्मिशन टेकलोजी मिनिस्ट्री ने ट्विटर को कड़े सब्दों में चिताउनी देते हुए नोटिस भी दिया है और कहा है कि अगर भारत के कानून को ट्विटर नहीं मानता है तो भारतिय कानून और यहां के पैनल की हिसाब से उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी यानि साफ सब्दों में अब मिनिस्ट्री ने ट्विटर को चिताउनी दे दिया है कि वो मनमानी नहीं कर सकता है जो भारत सरकार ने रूल बनाए है कानून बनाए है जो भारत सरकार की मांग है उस पे ट्विटर को चलना होगा तो जिस तरीके का कड़ा रुख 21 समय भारा सरकार का है उसी से ट्विटर के रुख को भी जोड़ कर देखा जा रहा है और यही वज़ा है कि जहां एक तरफ आरजेडी जैसी पार्टी को ट्विटर ने डवल टिक दिया है तो वही रास्त्रिय स्वाम सेवक संग के सरसंग चा यह बास यह ज़र इस पर दै, यह गाई-डलाइन्स नहीं मानने की वज़ा से नोटिस बेजा गया है? इनको फॉलो करता हुआ दिक नहीं रहा है और लास्ट में साफ तोर पर ये संदेश दिया गया लिखा गया है कि अगर ट्विटर नहीं मानता है तो भारतिय कानून जवाइटी के कानून है और जो पिनल एक्ट है उसके तहट ट्विटर पे भारत सरकार कारवाई करेगी यान जिस तरह से अब ट्विटर की तरफ से कारवाई की गई मोहन भागवात वैंकया नाइडू भाया जी जोशी ये वो तमाम बड़े चेहरे हैं जिनके प्रोफाइल पर एक्शन लिया था ट्विटर ने और वेरिफिकेशन हटा दिया है अब उन्हें अन्वेरिफाइट कर द या क्या